Welcome back to my channel cook with Shahi. आज हम आप लोगों के लिए स्ट्रीट स्टाइल dahipuri chaat की रेसिपी लेके आए हैं। बहुत इजी तरीके से हम ये dahipuri chaat बनाएंगे। हाफ कप मैदा, वन थर्ड कप सूजी, हाफ टी स्पून नमक। अब इन सबको ऐड करके हम एकदम नरम सा डो बना लेंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। अब एकदम नरम सा हमने डो बना लिया है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे गीले कपड़े से ढक के। अब हमारी सूजी फूल गई है, आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, 10 मिनट हो चुके हैं। अब एक बार इसको हम थोड़ा सा हाथों से मसल के फिर से गूंद लेंगे। ये हमारा असेंबल करने के लिए बॉयल आलू है, बॉयल मटर है, प्याज, टमाटर, हरी धनिया, हरी चटनी, तीखी चटनी, मीठी दही, ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, नमक, ये सब हमें असेंबल करने में यूज़ करना है। अब हम खूब बड़ी सी रोटी से बड़ा हमने बेल लिया है, एकदम बारीक से बेल लिया है। अब जिस साइड हमने बेला है उसी साइड हम इस तरीके से काटेंगे। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन से आप सब्सक्राइब कर दीजिए। जिस साइड हमने बेला है उसी साइड हमने काटा है, उसी साइड हमको रखना है, तभी आपकी पूरियाँ परफेक्ट बनके तैयार होगी। अब ऑयल हमारा अच्छे से हो चुका है। अब ऑयल को हिलाते हुए हम पूरियों को फ्राई कर लेंगे। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी ये dahipuri chaat बन के तैयार हुआ है। अब बाहर जाने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से देखिए और इस तरीके से बना के अपने फैमिली वालों के साथ एंजॉय कर सकती हैं। मार्केट से बेहतरीन टेस्टी dahipuri chaat हमारी बन के तैयार होगी। अब इस तरीके से हम रोल कर लेंगे। अब आपको असेंबल करना दिखाएंगे। अब बॉयल मटर ऐड करेंगे, बॉयल चना ऐड करेंगे, तीखी चटनी, मीठी चटनी, मीठी दही, सेव, आपकी फेवरेट कोई भी नमकीन आपको जो पसंद हो वो ऐड करिए, चाट मसाला, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, दही, अनारदाना, हरी धनिया, इन सबसे इसको हम असेंबल कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ, देखते ही तो मुंह में पानी आ जाएगा। हमारी वीडियो देखिए, फ़ौरन से जाके आप बनाइए, बहुत इजी तरीके से बन जाएगा, बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा। इस तरीके से बनाइए, फैमिली वालों के साथ एंजॉय करिए।
देखिए, देखने में इतना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।